Current by Shri, welcome to current by Shri. आज 5 मार्च 2024 और आज के डेट में मैं आप लोगों के एग्ज़ाम को देखते हुए मैं इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आई हूँ। अगर आपको ये वीडियो अच्छा और इम्पोर्टेंट लगे तो आप इस चैनल को लाइक करें और बेल आइकन को प्रेस करके चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके। Thank you. आज का जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है मैं आप लोगों के सामने प्रेजेंट कर रही हूँ। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ हाफ मैराथन का आयोजन किया गया? तो इसका आंसर हो जाएगा हरियाणा। हरियाणा के फरीदाबाद में हाफ मैराथन दौड़ का आयोजन किया गया। इसके सीएम जो हैं हरियाणा के मनोहर लाल खट्टर ने इसका उद्घाटन किया और यहाँ पर मैरी कॉम और मनु भाकर भी उपस्थित रहे। इसके बाद जो गवर्नर हैं बंडारू दत्तात्रेय हैं। कैपिटल यहाँ हरियाणा का हो जाएगा चंडीगढ़। और हरियाणा सरकार ने विधुर अविवाहित लोगों के लिए आ, मालिक सॉरी मासिक पेंशन की घोषणा किया है। इसके बाद में दूसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में भारत और इटली के बीच दूसरा वाणिज्य दूतावास संवाद कहाँ पे हुआ है? तो हो जाएगा नई दिल्ली में। तीसरा क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य में नौ पाषाण युग के बच्चों की कब्रगाह की खोज हुई है? तो हो जाएगा तमिलनाडु। तमिलनाडु का कैपिटल चेन्नई हो जाएगा। सीएम हो जाएंगे एम के स्टालिन, गवर्नर हो जाएंगे आर एन रवि यानी कि रविंद्र नारायण रवि। इसके बाद में तमिलनाडु के सीएम ने एक राष्ट्र एक चुनाव और परिसीमन प्रक्रिया के खिलाफ प्रस्ताव पेश किया है। इसके बाद गए चौथा क्वेश्चन हो जाएगा कि हाल ही में किस देश के वैज्ञानिकों ने केले के छिलकों से इको वुंड ड्रेसिंग बनाई है? तो इसका हो जाएगा भारत। इस इसका ये जो बनाया है वो जैसे जो घाव होता है उसको भरने के लिए ये बनाया गया है। इसके बाद में क्या होगा भारत, तो भारत की पहली रोबोट व्योमित्र अंतरिक्ष में उड़ान भरेंगी और दुनिया का दूसरा सबसे बड़ा वैश्विक इस्पात उत्पादक भारत बना है। और डेनमार्क ने भारत में हरित ईंधन गठबंधन की शुरुआत की। इसके बाद बाद गाइस जो पांचवा क्वेश्चन है कि हाल ही में रूस के द्वारा किस देश के इमेजिंग उपग्रह पार्स वन को अंतरिक्ष में लॉन्च किया? तो हो जाएगा ईरान। ठीक है, तो रसिया का जो स्पेस एजेंसी है रॉसकॉस्मोस एजेंसी ने पार्स वन सैटेलाइट को लॉन्च किया और ये अर्थ का इमेज लेने का काम करेगा। इसके बाद में सोयूज लॉन्च व्हीकल से इसे लॉन्च किया गया है। ठीक है, जो लॉन्च व्हीकल्स होगा उसका नाम क्या होगा? सोयूज होगा। इसके बाद जो गाइस छठा क्वेश्चन है कि हाल ही में विश्व बैंक जलवायु निधि पाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? तो गोवा हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन है कि हाल ही में Ayushman Bharat P M J A Y के तहत पाँच करोड़ आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो उत्तर प्रदेश है। प्रधानमंत्री जन आरोग्य आरोग्य योजना के तहत पाँच करोड़ का आयुष्मान कार्ड जारी करने वाला उत्तर प्रदेश हो गया है। और ये जैसे कि प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो है, वे लॉन्च कब हुआ था? तेईस तेईस सितंबर वो 2018 में। और कहाँ पे सबसे पहले? तो रांची, झारखंड में। इसके बाद में गाइस प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना जो है, ये हर साल हर फैमिली को पाँच लाख रुपए का स्वास्थ्य कवर यानी कि बीमा दिया जाता है। यह दुनिया की सबसे बड़ी स्वास्थ्य बीमा योजना है। इसके बाद में गुजरात ने इस कवरेज को पाँच लाख से बढ़ाकर दस लाख कर दिया है। इसके बाद में आठवां क्वेश्चन है कि हाल ही में डीजीसीए की उड़ान सुरक्षा की पहली महिला प्रमुख कौन बनी है? तो इसका आंसर हो जाएगा श्वेता सिंह। और डीजीसीए का फुल फॉर्म बता दूँ तो directorate general of civil aviation. और ये जो ये उड़ान सुरक्षा जो है इसको इंग्लिश में क्या बोल देंगे? सी एफ़ ओ एस यानी कि चीफ फ़्लाइट ऑपरेशंस इंस्पेक्टर। इसके बाद में जो नवा क्वेश्चन है कि हाल ही में किसे global achievement best teacher award से सम्मानित किया गया? तो इसका हो जाएगा संजीव शर्मा। और इसके बाद में ये शिक्षा के क्षेत्र में बेहतर कार्य के लिए अतरौली के कंपोजिट विद्यालय के शिक्षक संजीव शर्मा को global achievement best teacher award से सम्मानित किया गया। और यह पुरस्कार उन्हें मध्य प्रदेश के नौ प्रज्ञा काव्य फाउंडेशन के द्वारा दिया गया है। इसके बाद गया जो टेन क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन है कि हाल में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण सभा के छठे सत्र का आयोजन कहाँ किया गया है? तो नैरोबी यानी कि केन्या में। और इसके बाद संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण यानी कि U N E P United Nation United Nations Environment Programme, इसकी स्थापना कब हुई थी यूएनईपी का? तो पाँच जून उन्नीस सौ बहत्तर में, हेडक्वार्टर नैरोबी केन्या। और इसके बाद में अध्यक्ष इंगर एंडरसन। गाइज आज का टेन क्वेश्चन कंप्लीट हो गया है और मैं टेन क्वेश्चन के बाद में जीके का एक क्वेश्चन आपसे करती हूँ जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करना होता है। तो आज का क्वेश्चन है कि भारत का सबसे लंबा राजमार्ग कौन सा है? गाइज जिसको भी इसका आंसर पता होगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। और कल का क्वेश्चन है पेटीएम किस देश की कंपनी है? तो ये हो जाएगा इंडिया। गाइस आपसे रिक्वेस्ट है कि ज़्यादा से ज़्यादा इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें ताकि लेटेस्ट वीडियो का इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो भी वीडियो है आपके पास सबसे पहले पहुंच सके। Thank you, जय हिंद।